आज हम आपके लिए एक ऐसी ब्रीड लेकिया हैं, जिसे आप घर में रखतो सकते हैं, लेकिन विदाउट ट्रेनिंग नहीं ये डॉग इतना पोटेंशल रखता है कि किसी भी स्पोर्ट को अपने लिए बाय हाथ का खेल बना दे ये रिट्रीविंग से लेके, अटाकिंग से लेके हर चीज में नमबर वान है, इस ब्रीड का नाम है बेलजियम मेलानॉज, ये डॉग ब्रीड अपने बायट वोक के लिए पूरे दुनिया में फेमस है, ये ऐसी ब्रीड है जो 18 सदी में मेलनीज जगाती बेलजियम में वहा इसके इस्तमाल किया जाता है, और इसी की एक और शाका है जिसे कहते हैं बेलजियम टेरुविंग जिसने फर्स डॉग शो जीता था पूरे दुनिया में, लेकिन हम आज बात कर रहे हैं, बेलजियम मेलनॉज का, बेलजियम मेलनॉज सिर्फ और सिर्फ उन ओनर्स के लिए जो दिन में 4 घंटे अपने dog को दे सकते हैं 4 घंटे मतलब अगर अपने ऑपने dog के साथ 2 घंटे jogging कर रहे हैं और उसको ठक जाते हैं तो ये आपके लिए नहीं बना इस dog को 2 घंटे jogging के साथ 1 घंटा fetch खिलाना पड़ेगा और कुछ acrobatic excises भी करानी पडेंगी जैसे कि obedience हो गया या फिर jumpings हो गया कुछ ना कुछ इसके साथ करते जाना पड़ेगा क्योंकि ये dog जो होता है वो कहले जी आप a dog on cocaine इस कुटे को dog on cocaine इसलिए मैं बोल रहा हूँ क्योंकि इसका जो adrenaline है वो ही इसका dopamine है मतलब इसके अंदर जो hormones है वो हमेशा से काम करते ना चाता है आप अगर इसको खाली बिठाए रगते हैं और एक cage में डाल देते हैं तो उससे escape करना इसके लिए बाए हाथ का खेल है अभी recently मैं और आयतिर हम लोग गए एक जगा फरिदाबाद में जहाँ पे एक कैनल है जिसका नाम है Wolf Master K9 और वहाँ पे दुनिया के कई अच्छे-अच्छे Belgian Melanos रहते हैं वहाँ पे जो owner है उसके Ryan the Chauhan वो basically एक sporting dog club के member भी है और प्लस PSA के trainer है वो एक certified trainer है जिनको पता है कि एक Belgian Melanos की energy को कैसे channelize करना चाहिए और हमने वही चीज वहाँ पे देखी कि जब उन्होंने दूसरे Belgian Melanos को train करना start किया जो उनके personal भी थे और कुछ clients के भी थे और उनके अंदर से कैसे drive निकालनी पड़ती है कैसे energy लेके आना पड़ता है कैसे उनको motivate करना पड़ता है कैसे protection के साथ उनके bite work को उनके sniffing को उनके obedience को ले में लेके आए क्योंकि ये भी एक art है अगर आप बोलते हैं कि इस चीज में art नहीं चाहिए ऐसा नहीं है Belgian Melanos एक हमेशा से ऐसा dog रहा है जिसका अगर एक sorted owner नहीं रहा जो कि fitness freak है या फिर commanding नहीं है तो वो dog उसके बास नहीं टिकेगा उसके लिए रायंदर चोहान जैसा एक disciplined बंदा चाहिए होता है अब बात करते हैं इस dog के character sketch के बारे में कि इसके grooming कैसे होती है कितना खाना देना परता है कहां मिलता है बहुत साइच चीजे factor matter करती है आपे मैं बताता हूँ Belgium Marinos आज की rate में सिर्फ और सिर्फ sporting club से ले sporting club जो PSA dogs को train करते हैं जो walking lines होते हैं यहाँ पे आपको दो-तिन बंदे हैं जो Belgium Marinos train करते हैं और breed करते हैं उनमें से एक है रायंदर चोहान एक हर्षिद राष्टपाल और कई ऐसे dog clubs हैं जहाँ पे बहुत अच्छे-च्छे Belgium Marinos breed हो रहे हैं लेकिन make sure करें एक PSA certified trainer से ही Belgium Marinos लेजिए क्योंकि मैं आपको इसलिए चीज बोल रहा हूँ अभी रोहिनी में सेक्टर 18 में मैंने एक Belgium Marinos से encountered हुआ वो जो dog था वो इतना sorted था और एक आम कुट्टे की तरह walk कर रहा था अपने owner के साथ लेकिन जब मैंने उसे पूछा आपने लिया कहां से है तो उन्हें एकी चीज बोली कि मैंने wolf master canine से लिया है और मैदर बात ये थी कि dog उसको तब दिया गया जब उसने उसको handle करने की training ली मतलब आपके पास एक gun है उसको चलाना उसको रोकना उसको कब यूज करना उस सारे चीजों को समझना बहुत ज़रूरी है अब आते हैं इसके grooming के पार्ट ते कि इसको कितने grooming की ज़रूरूत है Belgian Marinoise वैसे तो double-coated dog होता है लेकिन अच्छा कासा short coat होता है इसका इसके अंदर आपको daily दो बार groom करना है कभी shave नहीं करना और make sure करना है कि उसके पैर या टकने छिले ना हो क्योंकि बहुत ज़दा भागता है और हमारी roads ऐसी है कि कई बार पैर छिल जाते है अब आते हैं इसके डाइट पे Belgium मिला नौस के लिए best डाइट है बार्फ डाइट मतलब जो raw डाइट होती है चिकन को कीमा करके या फिर मतन को कीमा करके आप दे सकते हैं इस डॉक को रखने के बाद अगर आप सोचते हैं कि वेटियन डाइट देके इसके नसे ड्राइवस लेके आएंगे नहीं हो सकता वेटियन डाइट से सिर्फ और सिर्फ अलर्जीज पैदा होती है और इन स्पोर्टिंग डॉक्स के लिए प्रोटीन इस आई सोर्स आफ एनरजी चार घंटे मतलब कंडिशन करने के लिए जिसके अंदर आप मेक शूर करेंगे इसे रनिंग दे रहे हैं रनिंग मतलब आप साथ में जॉग करें या एक जॉगर लगा रहे हैं जो एट लीस्ट दो घंटे इसके साथ स्लो जॉगिंग कर रहा हो जिससे इसका stamina build up होता है साथ के साथ इसके साथ आपको एक ball रखनी है जिसके साथ आप खेल सकते हैं फैच खिला सकते हैं घंटों तक ये फैच कर सकता है खेल सकता है रस्ची दे दिजिए उसमें लटका रहेगा अपने bite को वो कर रहा होगा मजबूत कर रहा होगा अपने jaw muscles को यहाँ तक कि उसे अलग-अलग training method जी चैसे stay हो गया set हो गया यहाँ तक कि heal करना उसे सबसे पहले आना चीए और leave करना चीए इन सब के बाद भी अगर आप ready हैं dog को लेने के लिए तो आपको जेब से भी थोड़ा अमीर होना पड़ेगा I am really sorry to say this this dog is not easy to buy अगर आपको कोई अच्छा trainer या अच्छा breeder यह dog देता है तो वो make sure करेगा you are getting a trained Belgian Melanos it is not for first time dog owner क्योंकि यह आम कुत्ते के तरह नहीं है इसका drive बहुत हाई होता है और इसका जो price होता है आप मानके चलिए एक लाग से लेके नौ लाग तक वैडी करता है कई breeders ऐसे हैं जो Belgian Melanos को 25 से 30 ज़ार में बेच रहे हैं लेकिन घटिया quality के साथ मैं हाज जो के request करता हूँ कि ऐसे breeders से Belgian Melanos ना ले कारण है उसके बीचे कि अगर आप इतना अच्छा dog ले रहे हैं लेकिन एक sorted mind के साथ नहीं ले रहे आपकी पूरी life ruin हो जाएगी और ऐसे dog facts और ऐसे dog breeds के लिए हमें follow करते रहे मैं Avinab Krishan aka Dog Daddy आपको इसी तरह T.U.C. पर बताते रहूँगा dog world में कितना सारा खजाना है